Hello everyone, welcome to my channel. और गाइस आज हम लोग देखने वाले लेक्चर नंबर सिक्स और मैं कोशिश करूंगा कि इसी मंथ हम लोग Polity की जो सीरीज है वो खत्म कर दें। इसमें टोटल 550 क्वेश्चन आपके होने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सेशन को हम लोग यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है अनुराग एट जे, इसमें आप लोग मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और ये दोस्तों मैं बात करूँ तो मेरी जो टेलीग्राम चैनल है उसका दोस्तों मैं बात करूंगा तो यूजर आईडी है, यहाँ पर मैं लेक्चर्स की जो पीडीएफ वगैरह है वो अपडेट करवा देता हूँ। आगे दोस्तों लोग बात करें तो जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ वो इस बुक से करा रहा हूँ। बुक का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आगे हम लोग बात करेंगे तो इसके अलावा आप एक Test Series भी अवेल कर सकते हो जिसमें SSC के लिए काफ़ी अच्छी है, tier one tier two typing model भी है। और ये भी आप लोग दोस्तों मैं बात करूंगा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से अवेल कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चन को और देखेंगे आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भाई जो अमेंडमेंट्स हैं, जो संशोधन है, वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से पार्ट में, कौन से भाग में आपको देखने को मिलेंगे। हालांकि अमेंडमेंट से रिलेटेड जो आर्टिकल है ये आप लोग कई बार पढ़ चुके हैं, ये है आर्टिकल नंबर 368। और अमेंडमेंट जो होता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ से लिया गया, साउथ अफ्रीका से। और हम बात करें दोस्तों कौन सा पार्ट इससे रिलेटेड है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पार्ट 20। ठीक है, यहाँ पर अगर दोस्तों मैं बात करूं तो देखिएगा जरा, ये आप यहाँ पर आ जाइए, देखिएगा जरा यहाँ पे पार्ट 20 अमेंडमेंट दिया हुआ है आपको। इसके अलावा देखो पार्ट 10 में क्या लिखा हुआ है, शेड्यूल्ड एंड ट्राइबल एरियाज, ये भी आप लोग को थोड़ा सा ध्यान रख लेना है भाई, क्योंकि अब ये सब चीजें जो है एग्जाम में आएंगी, है ना, प्री प्लस मेंस हो रहा है तो आप लोग को थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान में रखना है। इसके अलावा दोस्तों मैं बात करने की कोशिश करूंगा पार्ट जो आपका 15 है इसमें क्या है भाई, इलेक्शन कमीशन वगैरह के बारे में है, इलेक्शंस आप बोल सकते हो। पार्ट 8 में क्या है आपका यूनियन टेरिटरी, है ना। तो ये सब क्वेश्चंस हम लोग को डिस्कशन करते रहना है और पढ़ते रहना है। तो ये पूरी लिस्ट है, आप लोग इसको एक बार रीड कर लीजिएगा। फर्स्ट अमेंडमेंट जो हुआ था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दोस्तों कब हुआ था, मैं कई बार बता चुका हूँ, 1951। इसके थ्रू हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नाइन्थ शेड्यूल ऐड हुआ था। और ये किससे रिलेटेड है दोस्तों, तो हम लोग बात करेंगे तो ये था लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड, या फिर हम लोग दोस्तों इसको क्या बोलेंगे भाई, जो आप बोल सकते हो जो जमीन सुधार उससे रिलेटेड। और ये बेसिकली जमींदारी जो सिस्टम है उसको यहाँ पे एंड किया गया था, तो काफी इंपॉर्टेंट है, आपको यहाँ पे ध्यान में रख लेना है। तो पार्ट आ, मैं सॉरी पार्ट नहीं शेड्यूल, फिर से बोल रहा हूँ, फर्स्ट अमेंडमेंट से शेड्यूल नंबर 9 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड हुआ था। चलिए फर्दर मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। आर्टिकल नंबर 21 ए जो है दोस्तों वो कौन से अमेंडमेंट से आया था, आप लोग जानते हो इसके थ्रू फंडामेंटल राइट बन गया था किसका, जितने भी दोस्तों बच्चे हैं 14 ईयर से कम के, उनको जो प्राइमरी एजुकेशन है, है ना, यानी कि बात करूँ जो उनकी बेसिक एजुकेशन है उसको फंडामेंटल राइट बना दिया गया था। किसके थ्रू, आर्टिकल 21 ए के थ्रू। और ये कभी हुआ था? ये हुआ था दोस्तों 2002 में थ्रू 86 अमेंडमेंट। तो ये भी पॉइंट आप लोग को यहाँ पर ध्यान में रख लेना है। और सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट कब होता है दोस्तों? 1992। इसके थ्रू आप जानते हो पंचायती राज को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस भी मिला था और आपका शेड्यूल नंबर 11 ऐड हुआ था। और इसी 86 अमेंडमेंट से दोस्तों आप लोग को पता है कि एक फंडामेंटल ड्यूटी भी ऐड हुई थी। और ये सब बातें जो मैं भी आपको बोल रहा हूँ तो मैं पहले भी करा चुका हूँ, क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़ा सा इसी से मिलता जुलता मैंने कराया हुआ है, है ना। इसी को आगे जा करके राइट टू एजुकेशन एक्ट लाया गया, जो कि कब आया था आप लोग को पता है 2009 में, और ये लागू कब हुआ था तो ये भी आप लोग को बिल्कुल याद रखना है। ये आपका लागू होता है फर्स्ट ऑफ अप्रैल को और ईयर का है दोस्तों 2010। चलिए, एंटी डिफेक्शन प्रोविजन यानी कि दल बदल कानून, ये मैं आप लोगों को करा चुका हूँ। ये दोस्तों फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू आया था और ये फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट कब हुआ था भाई? 1985 में। और इसी के थ्रू हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड हुआ था आपका शेड्यूल नंबर 10। तो शेड्यूल नंबर 10 में दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो दल बदल से रिलेटेड जो है वो कानून के आपको देखने को मिलेगा। मतलब अगर कोई मेंबर जो है वो क्या करता है, अपनी पार्टी चेंज कर देता है तो उसकी मेंबरशिप रहेगी या नहीं रहेगी, ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट आप लोग दोस्तों जानते हो 1978 में हुआ था और इसी के थ्रू आपका जो आपका जो राइट टू प्रॉपर्टी है उसको लीगल राइट बना दिया गया फंडामेंटल राइट से, और कैबिनेट के रिटर्न में लिखने पर ही प्रेसिडेंट जो है वो नेशनल इमरजेंसी लगा सकते हैं, ये सब कुछ हुआ। और अभी एटी सिक्स अमेंडमेंट मैंने अभी पढ़ा है और फोर्टी थर्ड आपके काम का है नहीं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हमारे आ, बात करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे अमेंडमेंट हुए, तो एक अमेंडमेंट ऐसा है जिसको क्या कहा जाता है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, जो कि नेशनल इमरजेंसी के समय में लागू हुआ और कभी हुआ दोस्तों 1976 में, ठीक है। और इस समय हमारे कंट्री के जो प्रेसिडेंट थे वो कौन थे ये भी याद रखो, फखरुद्दीन अली अहमद, इन्होंने ही इस पर साइन किया था। आप टाइम पीरियड देख सकते हो ये कब बने थे 1974 में और कब तक थे 1977 में। एक्चुअली इनकी 1977 में इनकी डेथ हो गई थी, तो इस पे साइन इन्होंने किया था। ये कौन सा अमेंडमेंट था, फोर्टी सेकेंड, जिसके थ्रू ना सिर्फ हमारे प्रियम्बल में चेंजेस हुए, है ना, यूनियन लिस्ट आपका उसके सब्जेक्ट बढ़ाए गए, कॉन्करेंट लिस्ट के सब्जेक्ट बढ़ाए गए, स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट घटाए गए, फंडामेंटल ड्यूटी ऐड हुई, तो काफ़ी कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट दोस्तों मैं आपको बता चुका हूँ कि ये कब हुआ था, ये हुआ था 1971 में, लास्ट क्लास में अपन लोगों ने इसको डिस्कशन किया हुआ है। बाकी 25 और 54 आपका काम करिए, तो 24 तो याद रखना है, है ना, और आपका क्या याद रखो फोर्टी सेकेंड, तो इस क्वेश्चन का आंसर ही आपको देखने को मिलेगा। अच्छा, फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे? डॉक्टर जाकिर हुसैन। और अगर आपसे पूछ लिया जाएगा फर्स्ट प्रेसिडेंट जिनकी कार्यकाल के दौरान ही मौत हो गई थी, यानी कि डाई इन ऑफिस, तो वो भी हो जाएगा जाकिर हुसैन। और सेकंड कौन थे? फखरुद्दीन अली अहमद। इनकी भी दोस्तों बात करें तो कार्यकाल के दौरान इनकी डेथ हो जाती है।
अगला सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में होता है 1992 में, और ये एनफोर्स कब हुआ था गाइस? ये एनफोर्स हुआ था 1993 में। इसके थ्रू हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सा नया पार्ट यानी कि कौन सा नया भाग जोड़ा गया, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पार्ट नाइन ए, और ये म्यूनिसिपैलिटी से रिलेटेड है, यानी कि दोस्तों नगर पालिका से रिलेटेड है। और साथ में एक शेड्यूल भी ऐड हुआ, और ये शेड्यूल कौन सा था? ये था शेड्यूल नंबर बारह, जहां पर म्यूनिसिपैलिटीज के दोस्तों वर्क बताए गए हैं, और कितने वर्क बताए गए हैं, तो यहाँ पर 18 वर्क बताए गए। तो ये पॉइंट भी आपने यहाँ पे याद रखना है। अच्छा, पार्ट नाइन में क्या हो जाएगा भाई? पार्ट नाइन में आपको देखने को मिलेगा पंचायती राज। पार्ट नाइन बी में क्या हो जाएगा? कोऑपरेटिव सोसाइटीज। तो ये भी एग्जाम में आता है, ये भी आप लोग जरूर से जरूर ध्यान में रख लेंगे। मूव करते हैं, जो फर्स्ट आवर होता है है ना, पार्लियामेंट का, उसको आप लोग दोस्तों क्या कहते हो? देखो तो हम लोग बात करेंगे, इसका टाइमिंग होता है 11 से 12 बजे तक फर्स्ट आवर। और इसमें क्या होता है, जिन क्वेश्चंस की आप ऑलरेडी नोटिस दे चुके हो वो क्वेश्चन आप पूछ सकते हो, और इसको दोस्तों हम लोग बोलते हैं क्वेश्चन आवर। ठीक है, जीरो आवर की बात करूंगा तो ये एक घंटे का होता है, लेकिन ये शुरुआत कब होता है? ये 12 बजे से स्टार्ट होता है। इसमें कोई अगर अर्जेंट मैटर आ गया है, कोई अर्जेंट मैटर आ गया है, तब दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो वो क्वेश्चन आपके जीरो आवर में पूछे जाते हैं, और इसकी नोटिस उसी दिन सुबह ले ली जाती है। मतलब सुबह आप क्वेश्चन सबमिट कर लेते हो, फिर स्पीकर जो है वो आपको परमिशन दे देता है। पर अगर मैं बात करूंगा क्वेश्चन आवर के लिए, तो इसके लिए आपको काफी पहले से आपको दोस्तों लोग बात करें तो नोटिस देना होता है। तो जीरो आवर में अर्जेंट मैटर जो भी होता है उसी दिन का या फिर एक दो दिन पहले का, वो सब डिस्कशन किया जाता है। और जीरो आवर की अगर मैं बात करूंगा तो इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो ये याद रखो दोस्तों, इसकी शुरुआत हुई थी 1962 में। ये इंडियन पार्लियामेंट में ही होता है और कहीं नहीं होता। और इसकी शुरुआत करने करते वक्त जो स्पीकर थे वो इंडिया के नाइन्थ स्पीकर थे लोकसभा के। और हम बात करें दोस्तों उनका नाम क्या था, तो उनका नाम था रवि रे। मे बी ये क्वेश्चन भी आप लोग से आप पूछा जा सकता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे रवि रे। तो इसलिए मैंने आप लोग को बता दिया। तो रवि रे ने इसको क्या किया था भाई, इंट्रोड्यूस किया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों अब हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करना चालू करते हैं और देखेंगे कि भाई यहाँ पर हम लोग को और क्या क्या चीज़ें जो है वो देखने को मिलेंगी। ये मैं क्वेश्चन करा चुका हूँ कि 15% जो है दोस्तों ये मैक्सिमम हो सकता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सीटें टोटल, है ना। आ, किसका अगर मैं बात करूंगा सेंट्रल में, मान लीजिए लोकसभा का आपको कितना निकालना है 15%, यही सेंट्रल में मैक्सिमम क्या हो सकते हैं भाई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। और अगर स्टेट की बात करेंगे तो जो लेजिस्लेटिव असेंबली होती है यानी कि जो विधानसभा होती है उसके टोटल का 15 परसेंट आप निकालोगे तो उतनी काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री हो सकती है कहाँ पर, आपके स्टेट में। और सेंट्रल में दोस्तों लोकसभा का, स्टेट में लेजिस्लेटिव असेंबली का। तो ये हुआ था नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट से। और नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट कभी हुआ था बताइए जरा, ये हुआ था आपका 2003 में। तो I think मैंने किसी क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते हुए ये भी आप लोग को जरूर से जरूर बताया होगा। फर्दर मूव करते हुए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
म्यूनिसिपैलिटी से रिलेटेड जो शेड्यूल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सा, अभी मैंने आप लोग को बताया थोड़ी देर पहले कि सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट 1992 के थ्रू एक शेड्यूल ऐड हुआ था, वो था आपका शेड्यूल नंबर 12। शेड्यूल 9 ऐड हुआ था किसके थ्रू बता सकते हो? ये हुआ था फर्स्ट अमेंडमेंट के थ्रू 1951 में, और इसमें लैंड रिफॉर्म है। इसमें क्या है भाई? Land reform. टेंथ अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा है, ये आया था फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट से, और ये कब आया था? 1985 में, और इसमें क्या है? एंटी डिफेक्शन लॉ है। और इलेवेंथ की दोस्तों मैं बात करूंगा तो ये आया था आपका सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट जो हुआ था 1992 में, और इसके थ्रू बात करेंगे तो जो पंचायती राज है उसके यहाँ पे वर्क बताए गए हैं इस शेड्यूल में 29, और म्यूनिसिपैलिटी हुआ था सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट, और ये कब हुआ था दोस्तों? ये हुआ था आपका 992 में, ठीक है ना। और यहाँ पर म्यूनिसिपैलिटीज के कितने वर्क बताए गए? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 18 काम बताए गए। अगला, प्रियम्बल जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का वो कितनी बार अमेंड हुआ आज तक? सिर्फ और सिर्फ एक बार। कौन से अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ये आपको बताना है। और दोस्तों मैं बात करूंगा तो कभी हुआ था 1976 में, और ये था आपका फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, और इसी के थ्रू एस एस I add हुआ था। कौन कौन से? Socialist secular integrity, socialist secular integrity के तीन नए वर्ड दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पर ऐड हुए थे, ये भी आप लोग यहाँ पे याद रख लेंगे। अगला दोस्तों, प्रेसिडेंट के लिए ये मैंडेटरी कर दिया गया कि अगर कोई भी बिल आता है पार्लियामेंट से पास होकर के कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट से रिलेटेड तो आपको उस पर साइन करना ही है। ये कंपलसरी कर दिया गया था, ये मैंडेटरी कर दिया गया था कौन से अमेंडमेंट से। दोस्तों ये भी किया गया था ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के थ्रू ही, और ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट कभी हुआ था 1971 में। अच्छा, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन क्यों बोलते हैं? क्योंकि उससे बहुत सारे चेंजेस कर दिए गए थे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। चलिए, तो 1971 में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल पर साइन करना प्रेसिडेंट को मैंडेटरी कर दिया गया था, तो ये पॉइंट भी आप लोग को यहाँ पे ध्यान में रख लेना है। हंड्रेड ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट जो बिल था दोस्तों वो किससे डील करता है, मैं आपको बताना चाहूंगा। ये हंड्रेड ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट बिल जब पास होता है और इसके ऊपर जब साइन होते हैं तो यही क्या बन जाएगा, एक्ट। क्या बन जाएगा भाई, एक्ट। और कौन से नंबर का एक्ट बनेगा ये, hundred and third constitution amendment act. और कभी बन गया था भाई, ये बन गया था आपका 2019 में ही, ठीक है ना। तो सारे बिल पास नहीं हुए, अगर सारे बिल पास हुए होते तो ये hundred and twenty fourth constitution amendment act होता, लेकिन आप देख सकते हो दोस्तों कि कुछ ऐसे बिल भी होंगे जो पास होंगे नहीं। तो जब ये पास हुआ तो कौन से नंबर का अमेंडमेंट बना आपका, 124 अमेंडमेंट, अमेंडमेंट जो बिल है ये कौन से नंबर का एक्ट बना? Hundred and third constitution amendment act बना। और इसके थ्रू दोस्तों इकोनॉमिक रिजर्वेशन लाया गया। कितना परसेंट भाई? टोटल जॉब में अगर हम लोग बात करें दोस्तों टेन परसेंट रिजर्वेशन जो है वो जनरल कैटेगरी के जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है उनको यहाँ पर दिया गया था। अब जैसे मैं बात करता हूँ जीएसटी, जीएसटी का बिल नंबर क्या था? 122। लेकिन जब ये पास हुआ तो कौन से नंबर का एक्ट बना था? Hundred and first act, hundred and first constitution amendment act बना था। कब बना था भाई? 2016, है ना। तो ये आप लोग को याद रखना है भाई, जब मैं थ्योरी पढ़ाता हूँ तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, बट अभी मैंने कर दिया तो आप लोग को ध्यान से रख लेना है भाई। और लागू कब हुआ था जीएसटी तो आपको पता है फर्स्ट ऑफ जुलाई 2017 को। फर्दर मूव करते भाई, फास्ट हो रहा होगा तो कमेंट में ज़रूर बता देना। मेरे यहाँ पे जो वाईफाई वो प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा, दैट्स मुझे रिकॉर्डेड क्लास लेनी पड़ रही। <clears throat> 1978 में दोस्तों बात करेंगे, जो राइट टू प्रॉपर्टी है उसको बोल दिया गया कि भाई अब से तुम क्या नहीं हो, फंडामेंटल राइट नहीं हो। और राइट टू प्रॉपर्टी को क्या डिक्लेयर कर दिया गया कि अब से तुम एक लीगल राइट हो। <clears throat> ठीक है गाइस, लीगल राइट हो। और कौन से आर्टिकल में डाल दिया गया? आर्टिकल नंबर 300 ए में। तो बात करेंगे दोस्तों ऐसा कौन से कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के थ्रू किया गया था, तो ये किया गया था फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के थ्रू। आज जो अभी अमेंडमेंट आपके खत्म होने वाले हैं और फिर कमिटी स्टार्ट हो जाएगी, फिर आगे जाकर के दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो पार्लियामेंट भी आज की क्लास में स्टार्ट हो जाएगा। चलिए, और फोर्टी सेकेंड आपका मिनी कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है। और फोर्ट, अच्छा फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट जो है कौन सी पार्टी ने किया था, तो इस समय में दोस्तों जनता पार्टी की सरकार थी और इसकी तरफ से जो प्रधानमंत्री थे वो थे मोरारजी देसाई, जो फर्स्ट नॉन कांग्रेसी प्रधानमंत्री यानी कि प्राइम मिनिस्टर बने थे। अगला बात करते हैं दोस्तों, कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट है जो कि 2002 में पास हुआ, जिसमें फ्री एंड कंपलसरी एलिमेंट्री मतलब बेसिक एजुकेशन, प्राइमरी एजुकेशन जो है वो बच्चों को दी जाएगी, है ना, 14 साल तक के। दोस्तों अभी पढ़ाया था आपको एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रख लेना। चलिए मूव करते दोस्तों हम लोग अब हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। ये देखो क्वेश्चन का लैंग्वेज थोड़ा बहुत चेंज कर दिया है और जो क्वेश्चन है वो लगभग सेम है। तो हम लोग यहाँ पे क्या बताएंगे, 86, मतलब सेम क्वेश्चन सीजीएल में 2019 में आया। अच्छा ये क्वेश्चन ही रिपीट कर दिया गया, ओके सॉरी क्वेश्चन ही रिपीट रिपीट है। आ, पहली बार अमेंड कब हुआ था, 10 बार बता चुका हूँ, रट चुका होगा अब तक आपको, 1951 में, ठीक है। चलिए अब दोस्तों अमेंडमेंट और आर्टिकल ये सब खत्म हो चुके हैं, अब आ चुके हैं हम लोग fundamental right and fundamental duties में। चलिए स्टार्ट करते हैं। बोला जा रहा है दोस्तों आप डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते हो based on religion, caste, race etcetera. तो दोस्तों या फिर इसी को मैं एक लाइन में क्या बोल सकता हूँ भाई, सोशल जस्टिस। आपको राइट है किसका, <clears throat> सोशल जस्टिस का, सामाजिक न्याय का, कौन से आर्टिकल के थ्रू, तो ये मैं कई बार बता चुका हूँ, ये आपको देखने को मिलेगा आर्टिकल 15 में, ठीक है। और आर्टिकल 14 क्या बोलता है भाई, इक्वालिटी बिफोर लॉ।
ये ब्रिटेन से लिया गया है, इक्वालिटी बिफोर लॉ, मतलब ये वाला जो आपका आर्टिकल 14 है वो वहाँ से इंस्पायर्ड है। या फिर इसी को दोस्तों हम लोग क्या बोल देते हैं, बेसिकली रूल ऑफ लॉ, ठीक है। आर्टिकल 19 में आपको क्या देखने को मिलती है, सिक्स दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पर आपको फ्रीडम देखने को मिलती है। 23 में क्या बोला गया है भाई कि आपको किसी भी तरीके से ह्यूमन ट्रैफिकिंग और जो आपका फोर्स लेबर है, इन दोनों पर ही क्या लगाना है, बैन लगाना है। अगला टाइप्स ऑफ रिट्स। रिट्स दोस्तों आप जानते हो जब फंडामेंटल राइट जो है वो आपके लागू नहीं होते हैं तो उन्हीं को एनफोर्स कराने के लिए, है ना, क्या लगाए जाते हैं, कुछ ऑर्डर दिए जाते हैं। ये ऑर्डर कौन देता है, कोर्ट देती है, आइदर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट। और इन्हीं ऑर्डर्स को ही हम लोग बेसिकली क्या बोलते हैं, रिट्स। और जो रिट्स है ये कहाँ से लिया गया दोस्तों, हम लोग बात करेंगे यूके से। और ये कितने प्रकार के होते हैं, ये होते हैं आपके फाइव टाइप्स के। फर्स्ट होता है हैबियस कॉर्पस, जिसको हिंदी में बोलते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण। ये क्या होता है, मान लो किसी को दोस्तों बात करेंगे गैर कानूनी ढंग से, इलीगल तौर पे किसी को क्या कर लिया जाए, अरेस्ट कर लिया जाए, ठीक है ना, इलीगल तरीके से, मतलब गैर कानूनी ढंग से, तो भाई साहब वो कोर्ट जा सकता है और कोर्ट रिट्स इशू करेगी। तो आपने इसको, आ, तो कोर्ट रिट्स इशू करेगी उस पुलिस वालों को और बोलेगी भाई आपने इसको कैसे अरेस्ट कर लिया। सबसे पहले आप इसको कोर्ट में लाइए, पेश करिए, कोर्ट इसको आपको मतलब कोर्ट इसको क्या करेगा, इसके देखेगा कि इसने गलती की या नहीं, फिर कोर्ट सजा सुनाएगा, फिर आप इसको जेल में रख सकते हो। मतलब इलीगल तरीके से किसी को अगर जेल में रखा तो उसको बचाने के लिए कौन आएगा, हैबियस कॉर्पस। मैंडामस क्या है, मैं मैंडामस ये दोस्तों मान लो कोई गवर्नमेंट का जो ऑफिसर है, कोई गवर्नमेंट का जो ऑफिसर है वो क्या कर रहा है भाई, वो अपनी ड्यूटी को ठीक से नहीं कर रहा है, ड्यूटी को फुलफिल नहीं कर रहा है। ऐसे हालात में मैंडामस इशू होगा कि भाई तुमको परमादेश दिया जाता है, तुमको ऑर्डर दिया जाता है कि भाई तुम ठीक से काम करो, ठीक है ना। पर याद रखना मैंडामस जो है वो दो लोग के खिलाफ कभी भी लागू नहीं होगा, एक तो है गवर्नर और दूसरा आपका प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है ना। इनको आर्टिकल 361 के अंडर में क्या है, प्रोटेक्शन है, ना ही इनके खिलाफ दोस्तों आप कोर्ट जा सकते हो जब तक कि अपने पोस्ट पर बने हुए हैं। प्रोहिबिशन और सर्शियोररी अगर हम लोग बात करें तो इसमें क्या हो जाएगा, देखो मान लो कोई केस है जो आ, बात करेंगे किसी कोर्ट के जुडिक्शन एरिया से बाहर है, मान लो कोई केस है सुप्रीम कोर्ट का, पर उसको किसी पर उसको किसी हाई कोर्ट ने ले रखा है, ठीक है ना, और क्या किया गया, हाई कोर्ट ने ले रखा है। और यहाँ पर दोस्तों हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे, ये लोग क्या करेंगे बताओ, ये लोग उसके ऊपर डिस्कशन चालू कर देंगे। तो एक केस में ये लोग डिसीजन दे देंगे और एक केस में जो आपकी प्रोसेस है वो चलती रहेगी, ठीक है। तो इन दोनों चीज़ों को आकर के सुप्रीम कोर्ट क्या कर देगा, रोक देगा, ठीक। पर ये जो रिट्स हैं बस आप नाम याद रखो इनकी, अगर मैं दोस्तों में बात करने की कोशिश करूँ एग्जाम में उतने आते नहीं, आपको याद रखना हैबियस कॉर्पस सबसे इंपॉर्टेंट, मैंडामस ध्यान में रख सकते हो पर ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद क्यू वारंटो, क्यू वारंटो मतलब क्या होता है, बाई what authority. मान लो आप किसी गवर्नमेंट, मान लो आप रिटायर हो गए अपनी पोस्ट से, फिर भी आप बोलो कि मैं इस पोस्ट को नहीं छोड़ूंगा, तो कोर्ट आपसे पूछेगी किस अधिकार से भाई व्हाट वारंट आपने इस पोस्ट को अभी भी कैप्चर कर रखा है, ठीक है। चलिए, इनमें से कौन सा एक फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है? तो भाई ये आपको ड्यूटी रीड करते रहना चाहिए। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँगा कास्ट वोट ड्यूरिंग इलेक्शन, ये आपका एक फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है, आप यहाँ पे देख सकते हो। आपको दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशन को बिल्कुल फॉलो करना है, ये पहला ही ऑप्शन आपका है, नहीं सेकंड ऑप्शन है आपका। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करने की कोशिश करेंगे, आपको देखने को मिलेगा एनवायरनमेंट, ये देखो एनवायरनमेंट, फॉरेस्ट, इन सबको प्रोटेक्ट करना है, बिल्कुल है। देन हम लोग दोस्तों बात करेंगे इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया, इंडिया की इंटीग्रिटी के लिए काम करना है, ये देखो, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक ही बनता है भाई, to cast vote during election, ये आप बोल सकते हो कि ये आपका फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है। और कहाँ से आया? यूएसएसआर से। इसके थ्रू आया फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976, और ये कौन से आर्टिकल में? आर्टिकल 51 ए। चलिए मूव करते हैं दोस्तों हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, देखिएगा जरा। हाँ क्वेश्चन है, हाँ फंडामेंटल जो ड्यूटी है वो कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से पार्ट में है? तो ये हो जाएगा आपका पार्ट फोर ए। पार्ट टू में क्या है? सिटीजनशिप, है ना। पार्ट टेन में क्या, अभी थोड़ी देर पहले बताया था, scheduled and tribal area, scheduled and tribal area. Part three में क्या है भाई, यहाँ पर आपका मिलेगा फंडामेंटल राइट। पार्ट फोर में क्या हो जाएगा, डीपीएसपी। इस तरीके से आपको चीजें पढ़ते रहना है। आर्टिकल 32 जो है दोस्तों, जो कि एक फंडामेंटल राइट है, इसी में आपको रिट्स भी देखने को मिलता है। ये कब यूज में आता है भाई? ये तब यूज में आता है जब किसी के फंडामेंटल राइट का वायलेशन होता है, ठीक है, तो वो आर्टिकल 32 के थ्रू कोर्ट चला जाता है और जो कोर्ट होता है दोस्तों वो उसको प्रोटेक्ट करता है, ठीक है ना। तो ये आप बोल सकते हो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी। और जो आपका सुप्रीम कोर्ट है वो आर्टिकल 32 के बेसिस पर ही इशू करता है क्या, रिट्स, मतलब आपके फंडामेंटल राइट्स को लागू करवाएगा। लेकिन अगर हाई कोर्ट के बारे में पूछ लिया जाए तो हाई कोर्ट दोस्तों कौन से आर्टिकल के थ्रू रिट्स करता है, 226 के थ्रू, ठीक है। तो ये बात भी याद रख लेना। और बात करेंगे दोस्तों आर्टिकल 32 को, तो इसको डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने क्या बोला है भाई, हार्ट एंड सोल बोला है कॉन्स्टिट्यूशन का, हार्ट एंड सोल किसने बोला भाई, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने, भीमराव अंबेडकर ने। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, freedom to manage religious affair, प्रबंधन धार्मिक मामलों का, कौन से आर्टिकल में? 25 में क्या है भाई कि आप किसी भी रिलीजन की क्या कर सकते हो भाई, प्रैक्टिस कर सकते हो, उसको प्रोफेस कर सकते हो, उसको प्रोपोगेट कर सकते हो। 51 में क्या है कि आप इंटरनेशनल जो पीस है और सिक्योरिटी है इसको बढ़ावा दोगे, ठीक। 27 में क्या है कि अगर आप चाहो तो अपने धर्म से रिलेटेड कोई भी रिलीजियस टैक्स दे सकते हो, ठीक है ना, अपने धर्म को बढ़ावा देने के लिए कोई इशू नहीं है। और आर्टिकल 26 में लिखा गया है दोस्तों कि आप मैनेज कर सकते हो अपने रिलीजियस अफेयर्स को, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे आप लोग।
चलिए, फंडामेंटल जो ड्यूटी है ये पूछा जा रहा है दोस्तों कौन से ईयर में आई थी, तो आपको मैंने पहले ही बता चुका हूँ कई बार कि ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू आई थी और इसी को अपन लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं, और ये इमरजेंसी के दौरान किया गया था 1976 में। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे 1976। यार क्वेश्चन रिपीट हो गया है या नहीं? देखो क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ये एमटीएस में आया है, ये सीजीएल में आया है। देखो मैं उस बुक से करा रहा हूँ, तो जो सीरियल में वो बुक में है ना क्वेश्चन, बस उसी से करा रहा हूँ, ठीक है। <clears throat> चलिए अगला देखते हैं। Features of fundamental rights in the constitution partially derive its inspiration from bill of right. Basically सीधी बात यह है कि जो फंडामेंटल राइट है ये हम लोगों ने कहाँ से इंस्पायर्ड होकर के लिया है। I hope आप लोग को बात समझ में आ गई होगी। फंडामेंटल राइट जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थ्री में आपको देखने को मिलेगा, आर्टिकल नंबर ट्वेल्व से थर्टी फाइव, ये हम लोगों ने यूएसए से लिया हुआ है, ठीक है, याद रखना। वर्ल्ड का फर्स्ट रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है ये। अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए वर्ल्ड का फर्स्ट रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन कौन सा है, तो वर्ल्ड का फर्स्ट रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन जो है दोस्तों वो यही है। कौन सा? आपका यूएसए का। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ में हम लोग यहाँ पे मूव करेंगे। फंडामेंटल ड्यूटी कितनी है बेटा आज की डेट में? आज की डेट में ग्यारह, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में दस आई थी और बात करेंगे टू थाउजेंड टू में एक आई थी, तो टोटल कितनी हो गई भाई? इलेवन। ये आप लोग यहाँ पे ध्यान में रखेंगे। बात करें दोस्तों, ये देखो किसी बंदे को जेल में डाल दिया गया है और वो उसकी लीगेलिटी को चैलेंज करना चाह रहा है, तो कौन से रिट से करेगा? वही मैंने आपको बताया था, किसी को नज़रबंद किया गया है तो ये जो नज़रबंदी की गई इसकी वैधता को अगर आपको चैलेंज करना है तो कौन सा रिट्स आ जाएगा? ये हो जाएगा आपका हैबियस कॉर्पस, बंदी प्रत्यक्षीकरण। यही वाला रिट्स आपको एग्जाम में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। आप लोग को दोस्तों रॉलेट एक्ट याद होगा नाइनटीन नाइनटीन में, जब कोई भी व्यक्ति कोर्ट भी नहीं जा सकता था, है ना, ना आप कोर्ट जा पाओगे, ना आप अपील कर पाओगे, ना आप वकील कर पाओगे, तो उसी को गांधी जी ने बोला था this is the suppression of our habeas corpus. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग यहाँ पे मूव करते हैं। हाँ जी, क्वेश्चन बोला जा रहा है जो फंडामेंटल राइट है जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है उसमें जो कंपलसरी एजुकेशन है वो कौन सी एज के बच्चों के लिए? तो दोस्तों six to fourteen, six to fourteen, ठीक है। और एक कौन से आर्टिकल की बात कर रहे हैं ये लोग? आर्टिकल नंबर ट्वेंटी वन ए कब ऐड हुआ था? कई बार बता चुका हूँ, eighty six amendment two thousand two. Right to property दोस्तों ये कब रिमूव हुआ? तो ये रिमूव हुआ था आपके फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से, और ये फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट जो है ये कभी हुआ था? ये हुआ था नाइनटीन सेवेंटी एट। तो अब ये फंडामेंटल राइट है क्या? नहीं है राइट टू प्रॉपर्टी, तो आंसर हो जाएगा आपका नाइनटीन सेवेंटी एट।
सेकुलर कंट्री, भारत एक सेकुलर देश है, है ना। इसका मतलब क्या है बेसिकली, देखो सेकुलर का मीनिंग होता है country has no religion but people has, मतलब देश का कोई धर्म नहीं पर देश के लोगों का धर्म है, मतलब देश सभी को समान नज़रों से देख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप बोल सकते हो freedom of speech and expression का कोई लेना देना नहीं है, मूव फ्रीली थ्रू आउट इंडिया कोई लेना देना नहीं, लिव विथ ह्यूमैनिटी डिग्निटी नहीं भाई, फ्रीडम टू प्रोफेस रिलीजन, जिस रिलीजन को आप चाहो उस रिलीजन को चूज करो और फॉलो करो, ठीक है। चलिए, which of the following writs provides a remedy for a person who has been unlawfully held in prison. बस अभी आ गया, अभी पढ़ाया था ना, अनलॉफुली गैर कानूनी ढंग से जेल में डाल दिया गया, कौन आएगा उसकी हेल्प पे, हैबियस कॉर्पस, एक रिट्स पढ़ाया था थोड़ी देर पहले। इनमें से कौन सा एक फंडामेंटल राइट नहीं है? Right to form association, right to education, right to life, right to property. देखो राइट टू फॉर्म एसोसिएशन आप जानते हो आर्टिकल 19 के अंदर में आपको क्या देखने को मिलती है, सिक्स फ्रीडम दी गई है। तो अगर मैं बात करूंगा उन्हीं में से एक है कि आप भाई एसोसिएशन बना सकते हो, मैंने पढ़ाया है ये। राइट टू एजुकेशन बिल्कुल है आपका आर्टिकल नंबर 21 ए, राइट टू लाइफ ये आपका आर्टिकल नंबर 21, और राइट टू प्रॉपर्टी पहले हुआ करता था, आज की डेट में दोस्तों ये आर्टिकल 300 ए के अंदर में क्या है, ये लीगल राइट है। पहले आर्टिकल 31 में हुआ करता था फंडामेंटल राइट, लेकिन अभी हम लोगों ने क्वेश्चन देखा कि जो आपका ये वाला कहाँ गया क्वेश्चन, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट 1978 में इसको फंडामेंटल राइट से हटा दिया गया था। चलिए क्वेश्चन क्या है आपका, forming an association in India is fundamental right, ठीक। चलिए अगला, छः से लेकर के चौदह साल तक के जो बच्चे हैं दोस्तों उनके लिए हम लोग बात करेंगे तो लाया गया था राइट टू एजुकेशन एक्ट, मतलब जो आर्टिकल 21 ए में जो चीज़ें लिखी हुई हैं उनको अच्छे से लागू कराने के लिए राइट टू एजुकेशन एक्ट बनाया गया था। और एक्ट दोस्तों कभी साइन होकर के यानी कि कभी पास हो गया था, मतलब कभी इस पर सहमति बन गई थी, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 2009। और लागू कब हुआ था, तो लागू हुआ था 2010 और डेट है फर्स्ट अप्रैल, है ना। तो मैंने पढ़ाया है, वही क्वेश्चन है, घुमा घुमा करके पूछ रहा पर आपको घूमना नहीं है। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, बेटा सीधी बात है, एक आर्टिकल 24 ह्यूमन ट्रैफिकिंग और फोर्स लेबर नहीं करना है, और आर्टिकल नंबर 24 चाइल्ड लेबर जो है दोस्तों वो अलाउ नहीं है। तो ये दोनों के दोनों आप जानते हो किसके अंडर में आ रहे हैं, आर्टिकल 12 से लेकर के 35 के अंडर में ही है, और ये सब कुछ किस में आता है, फंडामेंटल राइट। तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, मौलिक अधिकार, दैट मीन्स फंडामेंटल राइट।
अगला, कुछ कमिटीज वाले क्वेश्चन अब आ गए हैं, अब मजा आएगा थोड़ा सा। पब्लिक अकाउंट कमिटी, जिसको दोस्तों हम लोग शॉर्ट में क्या बोलते हैं, पीएसी, है ना। सबसे पहले मैं आप लोग को बताता हूँ कि पीसी करती क्या है। आप लोग दोस्तों जानते हो controller and auditor general of India, CAG. ये बेसिकली क्या करता है दोस्तों, ये देखता है कि जो गवर्नमेंट का जो अकाउंट है, गवर्नमेंट और उसकी जो कंपनियां हैं उनका अकाउंट को चेक करता है और देखते हैं कि किसी प्रकार का इन लोगों ने करप्शन तो नहीं किया है। और इसको लेकर के जो कैग है दोस्तों, ये क्या बनाता है, कैग हर साल क्या बनाता है, रिपोर्ट। और इस रिपोर्ट में दोस्तों बात करेंगे तो भ्रष्टाचार जैसी चीज़ें खुल जाती हैं, ठीक है। ये रिपोर्ट ये किसको देता है, ये देता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इस रिपोर्ट को किसके पास पेश करता है, पार्लियामेंट में। और पार्लियामेंट में दोस्तों हम लोग बात करेंगे इसी रिपोर्ट के एग्जामिन करने के लिए एक कमेटी बनाई जाती है जिसका नाम है पब्लिक अकाउंट कमेटी। अब अगर मैं बात करूंगा जो आपकी पब्लिक अकाउंट कमेटी है, आ, इसमें टोटल मेंबर होते हैं दोस्तों कितने, 22, ठीक है, जिसमें से लोकसभा से होते हैं 15 और राज्यसभा से होते हैं कितने, 7, ठीक। इस पब्लिक अकाउंट कमेटी में कोई भी मिनिस्टर जो है दोस्तों हम लोग बात करेंगे मेंबर नहीं हो सकता है, ठीक है ना, सारे पार्टी के मेंबर इसमें होंगे। और जो भी व्यक्ति इसका चेयरमैन होगा वो हमेशा अपोजिशन से होगा और इसको अपॉइंट कौन करेगा, लोकसभा का स्पीकर। ये बात आप लोग को यहाँ पे ध्यान में रखना है। और हर साल दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो नई कमेटी बनाई जाती है, क्योंकि हर साल कैग की नई रिपोर्ट आती है, तो इसलिए इसका दोस्तों हम लोग बात करेंगे जो इसके मेंबर होते हैं वो कितने साल के लिए चुने जाते हैं, एक साल के लिए चुने जाते हैं, ठीक है ना। तो ये बात आप लोग यहाँ पे याद रखना। मतलब पता है क्या, मेंबर्स का ही यहाँ पे इलेक्शन होता है और वो लोग आते हैं, लेकिन जो चेयरमैन होता है उसको लोकसभा का स्पीकर चुनता है। तो ये बात आप लोग यहाँ पे ध्यान में रख लेना। और इसको दोस्तों गार्जियन ऑफ पब्लिक पर्स बोलते हैं, किसको, कैग को, क्योंकि गवर्नमेंट के पास जो भी पैसा जो वो खर्च कर रही है वो जनता का है और उसको सही तरीके से रिपोर्ट कौन बना रहा है, कैग बना रहा है, ठीक है ना। पहली बार दोस्तों हम लोग बात करें जो कैग है उसकी शुरुआत इंडिया में कब हुई थी, 1999 में एक्ट आया था और फर्स्ट टाइम ये जो कैग वाला काम है इंडिया में 1921 में स्टार्ट हुआ था। तो ये पॉइंट भी आप लोग याद रखना कि कौन से एक्ट के थ्रू भारत में पहली बार ये कैग वाला काम हुआ था, तो 1919 के एक्ट के थ्रू। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैंने आप लोग को बताया है। I hope दोस्तों आप लोग के काम के होंगे और आप लोग का कुछ नॉलेज इसमें से बढ़ेगा। कमिटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर, दो ये दोस्तों किससे रिलेटेड, देखो मैं आपको बताता हूँ। एक कमिटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर थी जिसको अपॉइंट किया था किसने, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने 2017 में। ये क्यों किया गया था, इस कमिटी का काम ये था कि भाई एक लोढ़ा कमिटी थी, उसने जो रिफॉर्म सजेस्ट किए थे बीसीसीआई को, उसको लागू करवाने के लिए। देखो बीसीसीआई में आईपीएल वगैरह में देखा गया कि बहुत बार ये लोग क्या करें, जैसे चेन्नई सुपर किंग वगैरह सब पे आपने देखा था दोस्तों मैच फिक्सिंग के आरोप लगे थे उनके ओनर्स पे। तो हुआ क्या था, इन सब चीज़ों को देखते हुए एक जस्टिस हुआ करते थे आर एम लोढ़ा, है ना, R M Lodha. R M Lodha के ऊपर दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो इनको बनाया गया था कमेटी का हेड।
और इन्हीं के नाम पे दोस्तों जो कमेटी बनेगी, क्योंकि ये हेड थे तो कमेटी कहलाएगी लोढ़ा कमेटी। आप मेरी बात को पहले ध्यान से समझो, ये इस कमेटी के हेड थे तो ये कमेटी क्या कहलाएगी भाई, लोढ़ा कमेटी कहलाएगी, ठीक है ना। ये जो कमेटी दोस्तों ये कब अपॉइंट हुई, तो ये कमेटी अपॉइंट हुई थी 2015 में। और मैं आपको बताता हूँ कि जो आर एम लोढ़ा हैं ये 2014 में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रह चुके थे, मतलब ये रिटायर्ड सीजीआई थे, ठीक है ना। तो इनके साथ में दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि दो मेंबर और थे। तो मतलब लोढ़ा कमेटी ये जो बन रही है इसमें टोटल कितने मेंबर होंगे, तीन। अब इन तीन मेंबर ने दोस्तों कुछ रिफॉर्म सजेस्ट किए, जैसे कि जो सेलेक्टर हुआ करते थे पहले सिर्फ कितने थे, तीन, इसको बढ़ा करके उन्होंने कर दिया पांच, है ना, ताकि और ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी लाया जा सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मतलब क्या बोलना चाहिए दोस्तों, इसमें मौका मिले आने का। इससे क्या हो जाएगा बताओ भाई, थ्रू आउट कंट्री के जो अच्छे प्लेयर्स हैं उनके ऊपर ध्यान जाएगी। और वन स्टेट का वन वोट कर दिया गया। पहले पता है क्या होता था, जो जो ज़्यादा पावरफुल जो बोर्ड हुआ करते थे स्टेट के, उनके ज़्यादा वोट हो जाते थे, तो वन स्टेट <clears throat> one vote कर दिया गया। तो ये सब कुछ कुछ चीज़ें की गई थी, और भी थी पर वो आप नहीं जानना। तो जो लोढ़ा कमेटी ने जो <clears throat> reform suggest किए थे उसी को लागू करवाने के लिए एक कमेटी बनाई गई जिसका नाम था कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर। ये कब बनाई गई थी, ये बनाई गई थी आप देख सकते हो यहाँ पे 2017 में, ठीक है। I hope ये पॉइंट आप लोग को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको बता चुका हूँ ये रिटायर हो गए क्योंकि 2014 में सीजीआई थे हमारे, ठीक है गाइस। तो अब हम लोग यहाँ पे बात करने की कोशिश करेंगे इस कमेटी के जो हेड थे, कौन सी, इस कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर के जो हेड थे ये थे विनोद राय। ये कौन बनाए गए थे, विनोद राय। ये कैग भी रह चुके हैं, इनकी एक फेमस किताब है not just an accountant, Vinod Rai, ये इनके हेड थे। और इस कमेटी में भी दोस्तों मैं बात करूंगा तो टोटल तीन मेंबर थे और ऑप्शन में चार हैं। तो दोस्तों इसमें से एक जो है वो हमारा इस, इस कमेटी में नहीं थी और वो थी महिमा वर्मा। तो महिमा वर्मा कोई लेना देना नहीं। तो जो कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर है जो कि लोढ़ा कमेटी की सिफारिशों को लागू करवाएगा वो कौन कौन थे, विनोद राय, विक्रम लिमये और रामचंद्र गुहा। तो इन लोगों को दोस्तों बात करें तो कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर कहते हैं। तो I hope दोस्तों ये पॉइंट आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। 27% जो रिजर्वेशन है दोस्तों ओबीसी कैंडिडेट को, वो हम बात करेंगे दोस्तों कौन सी कमेटी के रिकमेंडेशन पर लाया गया था। दोस्तों बात करेंगे ये थी आपका मंडल कमीशन। और मंडल कमीशन दोस्तों बात करेंगे इसको लागू करने वाला कौन था, ये जो रिजर्वेशन है दोस्तों इसको गवर्नमेंट ने कब ला, लागू किया था, तो इसको लागू कर दिया गया था 1990 में। और उस समय देश के जो प्राइम मिनिस्टर थे जिसने लागू किया था उसका नाम था वीपी सिंह। क्या नाम था, वीपी सिंह। ये भी आप लोग यहाँ पे याद रख लेना, इन्होंने ही किया था। और अगर दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे तो जो ये मंडल कमीशन है ये कब बना था, ये बनाया गया था 1979 में। और इसको बनवाने वाली जो गवर्नमेंट थी वो थी जनता पार्टी। पर, पर मंडल कमीशन की जो सिफारिश है, जो रिकमेंडेशन है, उसको एक्सेप्ट किसने किया था बताओ, उसको एक्सेप्ट किया था वीपी सिंह ने, ठीक है ना। ये भी आप लोग दोस्तों यहाँ पे बात याद रख लेना।
सरकारिया कमेटी बड़ी फेमस है, ये सेंटर और स्टेट के रिलेशन पे है। बलवंत राय मेहता कमेटी दोस्तों ये बनी थी कब? 1957 में, और सरकारिया कमेटी बनी थी ये आपकी 1983 में, ठीक है। और बलवंत राय मेहता कमेटी किससे रिलेटेड है? पंचायती राज, थ्री टीयर गवर्नमेंट इन्होंने बोली थी। कोठारी कमेटी के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे तो ये बनी थी 1964 में, और इनका काम क्या था अगर हम बात करेंगे दोस्तों तो ये एजुकेशन सेक्टर में रिफॉर्म के लिए बनाई गई थी। एजुकेशन सेक्टर में, एजुकेशन सेक्टर में रिफॉर्म के लिए ये बनाई गई थी। तो I hope दोस्तों आप लोग को पॉइंट जो यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। अगला देखते हैं, सेकेंड बैकवर्ड क्लास कमीशन जो है दोस्तों 1979 में आया था, उसके हेड कौन थे? ठीक है, अब ये क्वेश्चन आपको काफी हिला देगा। देखो बैकवर्ड क्लास मतलब भाई ओबीसी रिजर्वेशन के लिए ही है, और फर्स्ट जिसको बोलते हैं वो ये है, फर्स्ट फर्स्ट कमेटी जो बनाई गई थी, जो फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन था, उसके जो हेड थे दोस्तों वो कौन थे? काका कालेकर। क्या नाम था उनका? काका कालेकर। और ये कमेटी कब बनाई गई थी? ये बनाई गई थी 1953 में, उन्नीस सौ तिरपन में बनाई गई थी अगर आप लोग बात करेंगे तो, ठीक है। और इस समय दोस्तों हम लोग बात करेंगे जो पहली बार बनाई गई थी उस समय प्रेसिडेंट कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्हीं के ऑर्डर पे बनाई गई थी। और जो सेकंड है दोस्तों इसी को आप लोग बोलते हो मंडल कमीशन, क्योंकि इसी के हेड थे बीपी मंडल। I hope आप लोग बात समझ गए होंगे। बीपी मंडल कमीशन के बारे में देखो अभी मैंने आपको यहाँ पे बताया कि कब बनाई गई थी, 1979 में, और इसकी रिपोर्ट को माना कब गया? 1990 में। चलिए दिनेश गोस्वामी कमेटी जो है दोस्तों अगर बात करेंगे तो ये किससे रिलेटेड थी? तो बात करेंगे इलेक्टोरल रिफॉर्म से रिलेटेड थी। ये उतना नहीं आता, एक ही बार आया अब तक ये क्वेश्चन। अगला देखते हैं, chief commissioner of central information commission जो है, क्वेश्चन क्या लिखा देखते हैं। हाँ ओके, जो आपके चीफ इंफॉर्मेशन जो कमिश्नर होते हैं उनको अपॉइंट करने के लिए थ्री मेंबर कमेटी होती है, तो इनमें से कौन उस कमेटी में नहीं होते? तो दोस्तों इसमें टोटल तीन मेंबर होते हैं, ठीक है ना, तो एक नहीं होंगे और वो होंगे स्पीकर ऑफ लोकसभा। और इसका हेड होता है पता है इस कमेटी का कौन? इसका होता है प्रधानमंत्री। और लीडर ऑफ अपोजिशन जो होता है लोकसभा का वो भी इसका मेंबर होता है, और एक एक कैबिनेट मिनिस्टर होगा जिसको अपॉइंट प्राइम मिनिस्टर ही करेगा। तो ये तीन लोग होंगे दोस्तों जो मिल करके किसको चुनेंगे? Chief commissioner of central information commission. तो ये बात भी आप लोग यहाँ पे ध्यान में रख लेना। और इस समय कौन है? इस समय है यशवर्धन कुमार सिन्हा। यशवर्धन कुमार सिन्हा इस समय हमारे चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर हैं, ये बात आप लोग यहाँ पे ध्यान में रखेंगे। सरकारिया कमीशन दोस्तों कब बना था? और ये क्वेश्चन आता तो करेक्ट आंसर होता 1983 ये। और अगर यहाँ पे क्या पूछा है भाई, इसने अपनी रिपोर्ट कब सबमिट की थी? इसने अपनी रिपोर्ट कब सबमिट की थी दोस्तों, तो ये आपको यहाँ पे बताना है।
यस और नो? तो इसमें ऑप्शन नहीं है, बताऊं सच तो करेक्ट ऑप्शन इसमें यह होता अक्टूबर 1987 में की थी भाई। कब की थी? अक्टूबर 1987 में सबमिट की थी। 16 पेजेस की रिपोर्ट थी भाई साहब। कितने पेजेस की? 1600, सॉरी 1600 पेजेस की, यहाँ पे 16 बोल दिया, 1600 पेजेस की रिपोर्ट थी। और इस कमेटी में भी दोस्तों 3 मेंबर हुआ करते थे। और अगर इसमें से एक ऑप्शन चूज करूंगा तो मुझे बाद वाला ही चूज करना पड़ेगा, तो मैं इसमें 88 लगा करके आता, बट करेक्ट आंसर ये है भाई, ये आप लोग यहाँ पे ध्यान में रखना। तो सच बताऊं तो ये सारे के सारे क्या है यहाँ पे रॉन्ग है। तो ये पॉइंट भी आप लोग को I think अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Which of the following committee recommended inclusion of fundamental duty? भाई कई बार बता चुका हूं, Sardar Swaran Singh committee. Inter state council जो है दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो ये स्टेट और सेंट्रल के बीच में ही सामंजस्य बैठाने के लिए बनाएगी। तो कौन सी कमेटी के रिकमेंडेशन पर? सीधी बात है जो सेंट्रल स्टेट रिलेशनशिप पे काम करेगी, यानी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सरकारिया। फर्दर बात करते हैं विजय केलकर कमेटी का रिलेशन किससे था? विजय केलकर, तो विजय केलकर कमेटी का रिलेशन ये था दोस्तों, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जो है इसको और ज्यादा बढ़ाने के लिए, जिससे हमारे इंडिया का मैसिव ग्रोथ हो। और इसी कमेटी के रिकमेंडेशन पर ही जीएसटी भी आया है, ये भी याद रखना, विजय केलकर कमेटी के रिकमेंडेशन पर ही जीएसटी आया है। ये भी एक बढ़िया क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला सेकंड बैकवर्ड क्लास कमीशन, बार बार मंडल कमीशन। फर्स्ट मैंने आप लोग को बता ही दिया है, है ना। बताओ फर्स्ट वाले में मैंने आप लोग को क्या बताया था, बताओ कमेंट में लिखना जरूर, है ना, काका कालेकर। चलिए अगला बात करते हैं दोस्तों, आ, सुप्रीम कोर्ट में स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट होती है पुलिस हम्म। चलिए तो दोस्तों बात करेंगे, in the blanks are the guideline laid down by the Supreme Court for specific requirement and procedure which the police have to follow to arrest, detain and interrogate. इससे रिलेटेड दोस्तों हम लोग बात करेंगे जो गाइडलाइन है वो किसने बनाई थी, ये आपके सामने यहाँ पे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो इस क्वेश्चन को अगर आप लोग यहाँ पे ट्राई करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा डी के बसु गाइडलाइन। और जो विशाखा गाइडलाइन है दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि ये किससे रिलेटेड है, ये भी एग्जाम में आता है एक्चुअली, सेक्सुअल हरासमेंट से रिलेटेड है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जस्टिस मालीमथ रिपोर्ट, ये दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो किससे रिलेटेड है, तो भाई साहब criminal justice and system reform से रिलेटेड है। और ये चीफ जस्टिस रह चुके थे कर्नाटक और केरल के हाई कोर्ट के, मतलब कर्नाटक और केरल हाई कोर्ट के। अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है, सेवन मेंबर एक ग्रुप बनाया गया था जो कि दोस्तों ब्रिटिश इंडिया में रिफॉर्म लाने के लिए बनाया गया था, जिसमें सात मेंबर थे, सात member, S for seven, S for Simon. Simon commission जो बनाया गया था 1927 में, इंडिया आया था 1928 में, जिसके हेड कौन थे? Sir John Simon. क्यों बनाया गया था? ताकि ये लोग हमको रिफॉर्म सजेस्ट कर सकें। I hope आप लोग को बात अच्छे से समझ में आ रही होगी। पार्लियामेंट का क्वेश्चन देख लेते हैं। पूछा जा रहा है दोस्तों, लोकसभा के स्पीकर नहीं है, डिप्टी स्पीकर भी नहीं है लोकसभा का, तो इस हालत में जो ज्वाइंट सिटिंग होगी किसकी, पार्लियामेंट की, दैट मीन्स लोकसभा और राज्यसभा की, उसका प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन होगा। जब मैंने थ्योरी पढ़ाई थी ना तो उसको तो मैंने पढ़ाया था कि स्पीकर भी नहीं होगा, डिप्टी स्पीकर भी नहीं होगा, तो चेयरमैन ऑफ राज्यसभा नहीं बनेगा भाई साहब, कभी नहीं, तब बनेगा डिप्टी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा। तो गाइस ये था हमारा आज का सेशन। बाकी इस बुक से मैं क्वेश्चंस करा रहा हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में, और Test Series का भी लिंक आपको देखने को मिलेगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाकी यार लेक्चर को, सेशन को यहाँ पर शेयर वगैरह कर दीजिएगा, सेशन को लाइक करिएगा ताकि इसकी रीच बढ़े। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much guys.